नमस्कार, हरे कृष्णा दोस्तों, मेरा नाम है uday mehra. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कल के मार्केट के बारे में। कल mid cap nifty की एक्सपायरी है। अगर आप mid cap nifty में काम नहीं करते हैं तो आपको मैं बता दूं, मैंने आज से पंद्रह दिन पहले mid cap nifty में ट्रेड किया था एक और बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ था। सेवन डिजिट का प्रॉफिट था, लगभग चौदह लाख रुपए का। उसका पूरा का पूरा मैंने रिकॉर्ड किया था और वो वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है। mid cap nifty में अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको जैसे आप निफ्टी के लिए निफ्टी टाइप करते हैं, Bank Nifty के लिए आप Bank Nifty या फिर बी एन एफ टाइप करते हैं, अलग अलग ब्रोकर प्लेटफॉर्म पर डिपेंड करता है। इसके लिए आपको करना है type mid C P, M I D C P, तो mid cap nifty आपके वहाँ पे आ जाएगा। उसके आगे आपको स्ट्राइक प्राइस लगाना है, फ्यूचर्स, ऑप्शंस जो भी आप करना चाहें। कल इसकी एक्सपायरी है। ये बड़े अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है और ये मार्केट की गिरावट में गिरा नहीं है बिल्कुल भी। मार्केट तो गिरी, अभी करेक्शन किया, बट मिड कैप नहीं गिरा। जब भी ऐसा होता है ना दोस्तों, पास में मैंने ऐसा देखा है, एक लर्निंग आप लोगों के लिए, अगर मिड कैप संभल रहा है और मार्केट you know नीचे है तो या तो मिड कैप एक ही दिन में ढाई तीन परसेंट गिरने की कसर निकालता है, जो मार्केट कर चुकी है वो मिड कैप एक ही दिन में करेगा। दूसरा जनरली या फिर ज़्यादातर जो होता है कि मार्केट रिकवर कर जाती है। अगर हम आज की Bank Nifty निफ्टी की चाल की बात करें, जिसके ऊपर अभी हम चार्ट पे चल के देखेंगे, तो Bank Nifty एकदम साइडवेज था। मैं Bank Nifty में ट्रेड करता हूँ तो इसलिए पहले Bank Nifty बता रहा हूँ। बिल्कुल एक गैप अप के बाद मार्केट साइडवेज हो गई और हुआ क्या कि हमने जो कल रेजिस्टेंस मार्क किया था फोर्टी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड, उसके दस पाँच पॉइंट ऊपर नीचे से रेजिस्टेंस खाती रही और फोर्टी फोर थाउजेंड को नहीं तोड़ रही थी। Forty four thousand thirty, twenty five, forty इन लेवल्स पे बाउंस आ रहा था। सत्तर पॉइंट की रेंज में अगर Bank Nifty काम करेगा पूरा दिन, तो यहाँ पे क्या होता है कि ऑप्शन सेलर्स के तो मज़े हैं, लेकिन उनको डर रहता है, क्योंकि ऐसे में जब भी ऑप्शन मूव करेगा ना, स्पाइक आएगा। मतलब Bank Nifty अगर लेट से मूव करने वाला है दो सौ पॉइंट ऊपर इस साइडवेज में से बाहर निकलने वाला है, ऑप्शन पहले ही चल जाएगा और एक स्पाइक की फॉर्म में फटेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सेलर को भी डर लगा रहता है। तो इसमें सबसे अच्छा तरीका ऑप्शन सेलर के लिए क्या है, मैं लर्निंग दे रहा हूँ आपको, बहुत ध्यान से सुनिएगा। ऑप्शन सेलर अगर हुआ, अगर आप ऊपर की कॉल नीचे की पुट दोनों साइड पे बेच के काम कर रहे हो, तो आपके लिए अच्छा तरीका होता है कि आप दोनों साइड की अपनी लेग्स का स्टॉप लॉस सिस्टम में डाल के काम करो, सिस्टम में डाल के काम करो। ऑप्शन बायर के लिए क्या है यहाँ पे, ऑप्शन बायर के लिए दो लर्निंग्स है। पहला, बड़े मूवमेंट्स एक्सपेक्ट नहीं करने ऐसी मार्केट में। होता क्या है कि लोग फाइटिंग करते हैं। मैंने अभी अपने जॉश टॉक में भी बताया कि भाई मार्केट से मांगो मत, मार्केट की मर्जी वो क्या करेगी। हो सकता है साइडवेज जाके टूवर्ड्स the end एक तरफ चली जाए, जिस तरफ आप सोच रहे हो। हो सकता है आपके अगेंस्ट चली जाए, हो सकता है सारा दिन साइडवेज रह जाए। आप कैरी कर लेते हो, साइडवेज सोचते रहते हो कि अभी मूव करेगा अभी करेगा। ऐसे में ब्रेकआउट ब्रेकडाउन ट्रेडिंग्स को अवॉइड करना चाहिए, रेंज पे काम करना चाहिए। रेंज मिल गई तो आपको समझ में आ गया भाई ऊपर से गिर रहा है नीचे से चल रहा है। नीचे आए, लेट से आपने बाय का भी लिया तो बाय करते जाओ, जब जब नीचे मिले ऊपर के एरिया में छोड़ते जाओ। इसमें दोनों साइड पे काम करना अवॉइड करना चाहिए। यानी आप कॉल खरीदते हो तो ऊपर बेचते हो, सही है, बट अगर आप ये भी सोचते हो मैं कॉल भी खरीद लूँ फिर ऊपर पुट भी खरीद लूँ उसको नीचे बेच दूँ, वो गलत है, वहाँ पे आप फंसोगे। तो आपको एक साइड चूज कर लेनी चाहिए। मैंने कौन सी साइड चूज करी, मैंने आज इंट्राडे में स्कैल्पिंग करी, सिर्फ अपने क्लाइंट्स को भी कराई। स्कैल्पिंग में मैंने आज लॉन्ग साइड चूज किया। वाई? रीजन कुछ साफ थे। पहला था mid cap nifty strong खड़ा है, मैंने आपको जैसा कि बताया। इंडिया विक्स डाउन है। Bank Nifty अगर हम देखें है तो साइडवेज, मगर एक अच्छे लेवल पे है। यहाँ पे टेंशन किसको होगी, यहाँ पे टेंशन सबसे ज्यादा होगी जिन्होंने कॉल बेच रखे हैं या बियर्स को।
यानी यहाँ पे जिन्होंने कॉल बेच रखी है उनको क्या है कि अगर मार्केट सडनली फट गया ऊपर की तरफ, 44,000 के ऊपर है तो 44,200, 300, 400 बढ़ बढ़ के कॉल राइटिंग है। तो ये सब लोग अपनी पोजीशंस को अनवाइंड करने के लिए सबसे पहले कूदेंगे, क्योंकि इनका ऑप्शन चल रहा है इस टाइम पे। अगर लेट से 44,300 की हम बात करें तो शायद 40-50 रुपए के भी कम का चल रहा है। और इस ऑप्शन के अंदर अगर एक स्पाइक आया ना bank Nifty में, जो bank Nifty के लिए बड़ा ऑब्वियस है, आएगा तो सही, ये ऑप्शन डबल ट्रिपल हो जाएगा। जिसने कमाने हैं 40 रुपये उसको जेब से चले जाएंगे 100 रुपये। तो यहाँ पे वो लोग डरे रहते हैं। और होता क्या है कि वो लोग अपने सिस्टम में स्टॉप लॉस डाल के रखते हैं। तो in any big move, sharp move, होता क्या है कि उनका स्टॉप लॉस हिट होता है। स्टॉप लॉस जब सेलर का हिट होता है तो वो बाय का बटन दबता है, बाय ऑटोमेटिक होता है। तो उस बाइंग को कहते हैं शॉर्ट कवरिंग, ठीक है। उस बाइंग रैली कहते हैं मार्केट फर्दर और मूव करती चली जाती है। एंड ये चेन इफेक्ट होता है, डोमिनोज इफेक्ट होता है, मार्केट मूव कर जाती है। तो जनरली इस तरह से मार्केट बिहेव करती है। अभी फ्रेश अगर हम देखें रिसेंटली क्या हुआ है, तो रिसेंटली तो नीचे लोज लगे हैं, वहाँ से स्लो एंड स्टेडीली मार्केट ऊपर जा रही है। अभी भी सेलर्स हैं मार्केट में, अभी भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही बुलिश हो गया सब कुछ। वर्ल्ड मार्केट अभी भी वीक है, वॉलेटिलिटी अभी भी है। तो धीरे धीरे माहौल सुधरेगा, धीरे धीरे मार्केट ऊपर जाएगा। विक्स आप देख रहे हो कूल डाउन हो रहा है, स्टॉक्स वापस थोड़ा थोड़ा रिकवर कर रहे हैं जो अच्छे स्टॉक्स थे। तो ये चीज़ें धीरे धीरे बदलती है। तो यहाँ पे अभी फ्रेश एक्टिविटी क्या है, पुट बाइंग की एक्टिविटी है। तो जब तक जिन लेवल्स पे पुट बाइंग हुई है, जिन लेवल्स पे उन्होंने काम किया है, जिन लेवल्स पे लेट्स से किसी ने 43,700 पे पुट बेची है, 100 रुपये का प्रीमियम मिल रहा था उसको, अब 43,600 तक वो सेफ है। तो अगर मार्केट थोड़ा बहुत गिर भी जाएगी ना, वो तो घबराएंगे नहीं, घबराएगा कौन, कॉल राइटर। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने पुट्स बेची, मैंने यहाँ पे कॉल्स खरीदी, दोनों तरह से मैंने काम किया, मगर मैंने लॉन्ग साइड चूज़ किया। अब मैं आपको दिखाऊंगा चार्ट पे चल के कि कल मार्केट क्या कर सकती है, मेरे ट्रेड्स एक्चुअल में क्या थे, मैंने कहाँ कहाँ पे एंट्री ली थी, कुछ और लर्निंग्स दूंगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों डेली हम लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वीडियो बनाते थे, जो चैनल पे रेगुलर जुड़े हुए उनको मालूम है। बट अभी मैं अगर आप चाहते हो कि इस तरह से वीडियो बनाऊँ, कुछ लर्निंग आपको स्टार्टिंग में दूँ, फिर बीच बीच में भी दूँ, और स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला तो पार्ट कर ही रहे हैं, बट इस तरह से भी करें तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में मैं लाइक्स का टारगेट रखूँगा 1000 लाइक्स का, जो I am sure आप पूरा कर ही देंगे। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए चलते हैं स्क्रीन पे और आगे बात को और बढ़ाते हैं।
तो दोस्तों अब हम आ गए हैं चार्ट्स पे। कल mid cap nifty की एक्सपायरी है तो इसी से शुरुआत करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग चार्ट पैटर्न है इसका और एक काफ़ी अच्छी एक्सपायरी हो सकती है। देखिए यहाँ पे बहुत ही एक अच्छा पैटर्न बना है। यहाँ पे आप देखोगे रेजिस्टेंस था और उसको इसने आज फाइनली तोड़ा है। एकदम क्लीन कैंडल है, ब्रेकआउट है, पूरे एक परसेंट ऊपर है। निफ्टी bank Nifty स्ट्रगल कर रहे हैं मगर मिड कैप जो है ज़बरदस्त कर रहा है। इंडिया विक्स भी डाउन है, यानी ये जो तेज़ी है इसमें कहीं ना कहीं दम हो सकता है। वर्ल्ड मार्केट्स भी वापस ग्रीन में आने लग गए हैं। यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न है, एक तेज़ी के बाद जब ये इस तरह का पैटर्न बनता है इसको फ्लैग एंड पेनेंट कहा जाता है। इसके टारगेट्स काफ़ी बड़े हैं। ये साढ़े जो अभी एटी सेवन हंड्रेड पे है, साढ़े आठ हज़ार के ऊपर ब्रेकआउट किया, ये लगभग नौ हज़ार तक भी जा सकता है। अभी यहाँ पे एक ट्विच है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमारे काम का है कल एक्सपायरी में। देखिए अगर कल ये ऊपर जाएगा तो स्लो एंड स्टेडीली जाएगा, आप ऑप्शंस बाय करके शायद ना कमा पाओ, और जिनको आज ऑप्शन बाय करने थे उन्होंने कर लिए होंगे, प्रॉफिट में होंगे, ट्रेल करेंगे वो। इसमें एक मौका है बहुत बड़ा।
आजकल हम देख रहे हैं ब्रेकआउट्स फेल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ब्रेकआउट्स सक्सेसफुल से ज़्यादा फेल हो रहे हैं। मार्केट भी वीक है, रात को लेट से वर्ल्ड मार्केट्स वीक हो जाती है, Nifty bank Nifty gap down खुल जाते हैं और ये भी नीचे खुल जाता है। इस केस में क्या होगा, जिन्होंने आज लिया ये सब जो कैरी करके चले गए हैं वो फंस जाएंगे और यहाँ पे ब्रेकआउट फेलियर का चांस होगा और ये नीचे आएगा, नीचे आके नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करेगा। ब्रेकआउट फेल है तो ब्रेकडाउन सक्सेसफुल होगा एंड then ये आने वाले दिनों में नीचे आएगा बहुत तेज़ी से। तो अगर पहला कंडीशन दे देता हूँ, अगर कल गैप डाउन खुलती है मार्केट, रात को कुछ भी ख़राब होता है, देखिए छोटा मोटा दस बीस पॉइंट की बात नहीं कर रहा हूँ, आधा परसेंट, ठीक है, point forty percent, one percent ऐसा गैप डाउन खुलती है, यानी ये, ये लेट से खुलता ही चालीस पचास साठ सौ ऐसे नीचे है, उस केस में मैं इसको खुलते के साथ शॉर्ट कर दूंगा। इसकी पुट्स भी खरीद सकते हो आप चाहो तो, ठीक है। mid cap nifty में जो ट्रेड नहीं करते मैं बता देता हूँ, मिड सी पी ये है मिड कैप में ट्रेड करने का कोड। मैंने इस पर पूरा डिटेल वीडियो बनाया था, मैंने चौदह लाख का प्रॉफिट किया था, तो उसका वीडियो मैंने बनाया था, बताया था मिड कैप में कैसे काम करते हैं। उसका लिंक इस वीडियो के एंड में आएगा तो देख लीजिएगा, ये वीडियो पूरा देखिएगा, उसके बाद एंड में वो उसका लिंक आएगा। तो पहला केस तो ये है, अगर ये ऊपर जाता है तो हम मिड कैप को हाथ नहीं लगाएंगे, ठीक है, हम लोग इसमें अगेन ऊपर के रेटों पे हाथ नहीं लगाएंगे, हम लोग काम करेंगे Bank Nifty में। देखो Bank Nifty जो है ना, इसमें हालांकि एक रेड कैंडल बनी है, लेकिन अभी भी बुरा नहीं है, अभी भी बुरा नहीं है, ख़राब नहीं है। और देखोगे यहाँ पे तो अभी क्या है कि एक डब्ल्यू पैटर्न दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे, यहाँ पे एक नीचे का मूवमेंट आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है, ये चलता है, ये बनता है यहाँ पे इस तरह का एक्टिविटी होना कि सेलिंग आ जाए। जनरली मैंने देखा है डब्ल्यू की नेक लाइन से जब भी ऐसे रिजेक्शन आता है, नेक्स्ट डे गैप अप खुलता है और ब्रेकआउट करता है। होता क्या है कि अगर सीधा सीधा ऊपर जाएगा तो जिन्होंने बाय करा था वो सब कमा जाएंगे, मार्केट में सब नहीं कमा सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे एक स्टेप आगे सोचना पड़ता है। बहुत लाइकलीहुड है कि यहाँ पे कल ये गैप अप खुलेगा, ठीक है, और यहाँ से ऊपर निकल जाएगा। और मेरे को यहाँ पे कल अगर ये ऊपर निकलता है तो forty four thousand three hundred भी शायद टूट जाए, I will not be surprised. Two fifty से थ्री हंड्रेड भी टूट जाए, I will not be surprised. देखिए मेरे पास कोई ऐसा पोजीशन नहीं है इस टाइम पे कि मैं यहाँ पे सोचूं कि भाई मैंने ये बोला था वो हो गया, मार्केट कुछ और करेगा मैं कुछ और करूँगा। मगर अगर मार्केट ऊपर खुलता है, लेट से Bank Nifty कल गैप अप खुलता है फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर ही खुलता है, मैं कल बाय करने वाला हूँ एक ट्रेंडिंग मूवमेंट के लिए, क्योंकि बहुत बड़ा साइडवेज स्लोनेस हो गया मार्केट में, अब चार सौ पाँच सौ पॉइंट का मूवमेंट पेंडिंग है और टारगेट्स मेरे भरे रहेंगे। दो सौ पचास तीन सौ उसके बाद ट्रेलिंग में डाल दूंगा, मगर दो ढाई सौ पॉइंट भी अगर ऑप्शन बाइंग में कमा लूँगा तो it will be very big. मैं आपको अपना अभी आज का प्रॉफिट दिखाऊं अगर, तो देखिए ये मेरा आज का प्रॉफिट हुआ है, ये लगभग सवा दो लाख का प्रॉफिट है। मैं आपको अपने अगर आज के ट्रेड्स बताऊं जस्ट फॉर लर्निंग पर्पस में समझाऊं, देखो मैं in the money option sell कर रहा था आज, पहले उसका भी दिखाता हूं आपको एक्टिविटी। तो देखो मैंने यहाँ पे ऊपर के रेटों पे, यहाँ पे, उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे, थोड़ा सा इस स्पाइक पे सत्ताईस सौ क्वान्टिटी ऑप्शन सेल किया था, जिसको मैंने नीचे बाय किया। तो आप देखोगे अगर मैंने लेट से टू फिफ्टी फाइव के आसपास बेचा और उसको नीचे के रेटों पे बाय कर लिया टू फोर्टी के आसपास, तो मैंने यहाँ पे लगभग लगभग बीस रुपये जैसे प्रॉफिट किया। सत्ताईस सौ क्वान्टिटी थी तो इसमें एक लगभग अच्छा प्रॉफिट हुआ। इसके अलावा मैंने ऑप्शन बाइंग करी इसके अंदर फोर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड की कॉल के अंदर, मैंने नीचे यहाँ पे देखो ये मेरे सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क रहते हैं दिन के शुरुआत में, यहाँ पे इसको बाय किया, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में बाय किया। लगभग मैं अठारह सौ के मल्टीपल्स में काम करता हूँ, तो thirty six hundred quantity I think लिया होगा, उसको मैंने इधर बेचा।
ठीक है। उसी तरह आप देखोगे मैंने यहाँ पे भी लिया था, बट यहाँ से गिरने का मुझे इंडिकेशन आ गया तो मैंने इसको छोटा सा पाँच पॉइंट के नुकसान में बेच दिया। यहाँ पे जो लिया था बड़ी अच्छी लंबी क्वांटिटी ली थी, थोड़ा सा यहाँ बेचा, थोड़ा सा इस स्पाइक पे बेचा, थोड़ा सा इस स्पाइक पे बेचा, थोड़ा सा यहाँ बेचा, तो इस तरह से मैंने काम किया। तो मुझे टोटल एक तो बाइंग के अंदर प्रॉफिट हुआ ये वाली एक्टिविटी के अंदर, उसके अलावा मुझे प्रॉफिट हुआ ऑप्शन सेलिंग के अंदर। दो ही चीज़ों में मैंने आज काम किया। और तीसरी एक चीज़ और है जो मैं कैरी कर रहा हूँ, वो वो भी कॉल है लॉन्ग साइड पे। तो मैं लॉन्ग साइड पे बी टी एस टी बहुत कम लेके जाता हूँ, मगर मैंने आज लिया है इसी लॉजिक के साथ कि ये कल गैप अप खुल के फट जाएगा, मुझे ऐसा लगता है। Again I can be wrong. अब अगर कल गैप डाउन खुलता है तो हमने मिड कैप में ही काम करना है, ये मैंने सोच लिया है। बट अगर ये लेट से गैप डाउन खुलता है, Bank Nifty क्या करना चाहिए आपको? देखिए Bank Nifty अगर गैप डाउन खुलता है, जो कि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, मैं बहुत सरल सीधी बात करता हूँ हमेशा, आपको मालूम है यूट्यूब पर कभी भी डबल बात नहीं करता हूँ, जब मुझे क्लैरिटी होती है तो होती है। तो देखिए अगर ये गैप डाउन खुलता है, यहाँ पे फिबोनाची ड्रॉ कर लेते हैं। जो लो लगा था अभी ये लगा था, एक एक लो अच्छा ये मिल चुका है, एक हाई ये मिल चुका है। इसके 61% रिट्रेसमेंट लेवल के नीचे आने पे हम शॉर्ट मार देंगे। यहाँ पे इस एरिया के नीचे अगर ये आ जाएगा तो हम शॉर्ट मार देंगे। अब ये एरिया बढ़ के हो गया 850, थोड़े दिन पहले याद होगा हम 700 के लेवल टूटने की बात करते थे शॉर्ट करने के लिए, अब ये 850 हो गया। 850 के नीचे भी अगर ये आ जाता है, वो भी ऐसे नहीं कि ये you know यहाँ पे गैप अप खुल गया फिर नीचे आया, गैप अप खुल के नीचे आके इतनी बड़ी ब्रेकडाउन नहीं आ सकती कि इतना ऊपर खुले फिर नीचे आए फिर ये भी तोड़ दे, गैप डाउन ही खुल जाए, ठीक है, गैप डाउन ही खुल जाए। तो जिन्होंने बाय किया, जैसे मैं भी कर रहा हूँ थोड़ा सा आज बी टी एस टी, तो मेरे को क्या है लॉस हो जाएगा खुलते के साथ, तो मैं भी काटूंगा, लोग भी काटेंगे, पैनिक सेलिंग आएगी। तो 850 के नीचे 840, 839 ऐसा टिक लगते ही शॉर्ट करना स्टार्ट करूँगा। और टारगेट क्या रखूँगा, टारगेट रखूँगा कि ये जो सब एरिया है, ये जो यहाँ पे जहाँ पे ये बार बार रुकता था, ये सब एरियाज, ये सब एरियाज ये काट के इसके नीचे कहीं पे ट्रेड करवा ले। 43,600 हो सकता है, 500 हो सकता है, 650 हो सकता है, क्योंकि एक बार इतना मिल गया उसके बाद लॉस करने का कोई चांस नहीं है, ट्रेलिंग में डाल दूंगा। But this will this is what I will expect. फिलहाल ये फ्लैट है, जीरो जीरो पे बंद हो रहा है, मतलब ठीक है। कल हमने बात ही की थी कि हंड्रेड वन टेन के ऊपर ही बाय करेंगे और इस एरिया में हम अवॉइड करेंगे। कल आपसे बोला था मैंने वीडियो में बहुत क्लियरली, अगर आपने नहीं सुना देखिए जाके। तो इस एरिया में मार्केट सारा दिन टाइम पास करता रहा, it was clearly scalping market. जब मार्केट पचास साठ पॉइंट की रेंज में काम कर रहा है तो आपको वहाँ पे दस पंद्रह पॉइंट से ज़्यादा नहीं मिल सकते। आपको पहली बात समझ में आनी चाहिए, आपकी एक्सपेक्टेंसी इतनी होनी चाहिए। क्वांटिटी आप जितनी मर्जी लो, पाँच हज़ार क्वांटिटी लो, लेकिन काटो उसको दस पॉइंट में। समझदारी क्या होती है कि हो सकता है साइडवेज से बाहर निकल के फट जाता। जनरली मैं यही करता हूँ, अगर मैंने लेट से नीचे लिया, लेट से थर्टी सिक्स हंड्रेड क्वान्टिटी, नौ सौ, नौ सौ, नौ सौ करके बेच दूंगा, बट नौ सौ को होल्ड रखूंगा, वापस आके कॉस्ट पे कट जाए अपने आप, कोई दिक्कत नहीं है। बट फट गया किसी भी बार तो अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। नीचे के साइड पे फिर भी किसी किसी को स्पाइक्स मिले होंगे पुट के अंदर, टिके नहीं है वो स्पाइक्स, ठीक है। मैं उन स्पाइक्स पे जब मार्केट नीचे आता था तो मैं बाय कर रहा था, जिसने सेल का सोचा होगा उसको स्पाइक्स पे प्रॉफिट बुक करना पड़ा होगा। तो यहाँ पे एकदम आप देखोगे इस एरिया में मार्केट ने काम किया है। तो अगर आपको इंट्राडे में पोजीशन बनानी है तो अगेन सेम बात है, कल भी 110-15 के आसपास आप बना सकते हो। 44,100 के ऊपर अगर ये टिकता है, 5 मिनट की कोई भी कैंडल बंद करता है, सस्टेन करता है, इस एरिया में आप बाय कर सकते हो। 25-30 पॉइंट नीचे उसका स्टॉप लॉस रखना 100 के, यानी 40-45 पॉइंट्स का आपका स्टॉप लॉस होगा और चांस will be कि आपको ढाई सौ से तीन सौ का टारगेट कल ही मिल जाए, हो सकता है उसके ऊपर भी कहीं जाकर ये बंद करे, ठीक है। वो तभी होगा जब ये गैप अप खुले, यहाँ पे कहीं पे खुले, खुलने के बाद निकले, बाय करें लोग, जिन्होंने बाय कर रखा है वो होल्ड करें। गैप डाउन खुल गया दिक्कत है, फ्लैट खुल जाए, बिल्कुल ही फ्लैट खुल जाए तो फिर अगेन इसी एरिया में बना रहेगा, जब इसके बाहर निकलेगा फिर कुछ एक्शन लेंगे। तो ये मेरा ओवरऑल मार्केट का कल का Bank Nifty का व्यू है, मिड कैप का व्यू है। निफ्टी का चार्ट हल्का सा देखते हैं, फिर दो स्टॉक्स बताने वाला हूँ आपको बहुत बढ़िया कल के लिए। देखिए निफ्टी की अगर हम बात करें तो अगेन कुछ खास फ़र्क नहीं है निफ्टी में या Bank Nifty में यहाँ पे, बट आप देखोगे एक सुबह ये जो हाई लो लग जाता है, ये जो एरिया बन जाता है, इसके अंदर ही मार्केट बनी रही, बहुत छोटी रेंज थी आज, ठीक है। कल की रेंज थोड़ी सी बड़ी थी, कल मार्केट ने ये डिस्टेंस ट्रेवल किया, उससे पहले भी आप देखोगे एक बड़ा फॉल आया था। अभी क्या है, मार्केट एक छोटी रेंज में, बड़ा फॉल बड़ा राइज फिर साइडवेज, ये तैयारी होती है ऊपर जाने की। कल अगर ये 425 के ऊपर खुलता है तो खुलते ही मेरे लिए बाय है, और 450 का लेवल पार होता है तो उसके लिए बाद मेरे को ऐड करना है, 500 ऑनवर्ड्स टारगेट रहेंगे। तो 425 के ऊपर आप फ्रेश बाय कर सकते हो, 440, 450 कहीं भी मिले। 450 क्रॉस होने के बाद आपको होल्ड करना है, 500 का टारगेट लेना है, 500 पे अपना आधा माल बुक कीजिएगा निफ्टी में, उसके बाद ट्रेल कीजिएगा, हो सकता है ऊपर कहीं बंद कर जाए, वेल एंड गुड। अगर वहाँ पे कहीं पे जाके रिवर्स करता है ट्रेलिंग में स्टॉप लॉस लेके निकल जाइएगा। दूसरी बात, निफ्टी भी गैप डाउन नहीं खुलना चाहिए। निफ्टी अगर यहाँ पे कहीं पे खुल गया, इस रैली के आधे के नीचे कहीं पे खुल गया तो पैनिक होगा, यहाँ पे कहीं पे खुल गया तो पैनिक होगा। तो बिलो 350 हम निफ्टी को सेल करेंगे। अगर ये नीचे खुलता है gap down, again gap up खुल के नीचे आए डजेंट मैटर, गैप डाउन खुलता है 350 के नीचे जाता है, वी विल सेल. एंड हमारे टारगेट्स जो हैं मिनिमम से मिनिमम कल के लिए हम 250 के नीचे कहीं की क्लोजिंग फिर प्लान करेंगे। अगर ये ऐसा करता है 350 के नीचे अगर ये खुलता है तो 100 पॉइंट निफ्टी में एक्सपेक्ट करेंगे। मैं बहुत क्लियरली बोल रहा हूँ, बाय साइड पे मेरे लिए Bank Nifty है, सेल साइड पे मेरे लिए mid cap nifty है या फिर निफ्टी है, ठीक है। बाय साइड पे लेकिन मेरे लिए Bank Nifty है। देखिए आ गया स्पाइक, तो जिन लोगों को अभी मैंने अपने क्लाइंट्स को बाय करवाया हुआ था BTST के लिए कि कॉल लेकर जाओ, ये डर रहे होंगे, बट अभी फट गया ऊपर ऑलरेडी। आप देखोगे मेरे वीडियो अभी लाइव मार्केट में बन रही है, मार्केट बंद होने में पाँच मिनट हो रहे हैं, ऑलमोस्ट 91 पॉइंट्स का ऊपर मूवमेंट आ गया। So this is the beauty, ठीक है। मैं बस अभी यहाँ पे दोस्तों वीडियो को ख़त्म करूँगा। काफ़ी सारी आपको लर्निंग दी, कैसा लगा वीडियो, सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे लेवल पे मार्केट बंद कर रहा है। मेरा व्यू कल के लिए एक अच्छा एक्सट्रीम बुलिश व्यू है। सिर्फ गैप डाउन वर्ल्ड मार्केट्स में कोई वॉर हो जाए, बहुत बड़ा डाउन मूव हो जाए तो दिक्कत है, अदरवाइज़ ये गैप अप खुल के कल निकल जाना चाहिए, ऐसा लग रहा है। तो कल you know दीवार को धक्का मार के कोई फ़ायदा नहीं है, पर वो कहते हैं ना कि लोहा गर्म है हथौड़ी मारो, तो अब लोहा गर्म हो गया है, कल हथौड़ी मारने का ट्राई करेंगे, स्टॉप लॉस लगा के करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। हरे कृष्णा।